नमस्कार आपका बहुत स्वागत है आप देख रहे हैं प्रतमेश जोतिस चैनल आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि आपकी राशी अनुसार आपका अक्टूबर का महीना कैसा रहेगा सभी लोग जाना चाहते हैं उनका आने वाला समय कैसा रहेगा यह जाने के लिए सभी नई चिनोतियों को आपको समना करना पड़ेगा इसलिए आज हम आपको आपकी राशी और कुंडली पर पढ़ने वाले बेविन ग्रह और नच्छत्रों के प्रभाव और उनकी चाल को देखते हुए आपकी राशी के अनुसार इसका सटिक आंकलंक अक्टूबर महीनी के अ करेंगे ताकि आप उसी के अनुसार अपनी तयारी कर सके हैं यह जानते हैं कि अगर अक्टूबर महीनी में हम मीन राशी की बात करें तो जो मीन राशी वाले हैं इन्हें अपने परवार वालों का साथ मिलेगा मन में किसी बात को लेकर अगर कोई शंका है तो आपको परव अपने घरवालों के प्रती भावुक रवैया भी अपना सकते हैं माता पिता का आपको भरपूर साथ मिलेगा तथा उनके द्वारा आपके लिए कुछ स्पेशल करने का प्रयास भी किया जाएगा महीने के तीसरे सप्ता में दादा दादी के स्वास्त बिगड़ सकता है इसलिए उनका विशेश ध्यान रखें किसी प्रकार की यात्रा करने से आपको बचना चाहिए साथ ही उन्हें घर का बना पोश्टिक आहर दें अगर बात अक्टूबर महीने में आपके जॉप और बिजनिस की की जाए तो अगर आपने अपना पैसा भूमी संबंदे चेत्रों में निवेश कर रखा तो इस महीने आपको लाव मिलने के संकेत है राजमीति की चेत्रों से जुड़े लोगों को अपने लिए अबसर मिल स रहे लोगों को अपने काम में समस्या का सामना करना पड़ेगा तता किसी सह कर्मी के साथ आपका जगड़ा भी हो सकता है और अफिस की राजनीति से आपको दूरी बनाका रखना चाहिए और ने था ये आपके लिए हानिकारक सिद्ध होगा अगर आपके सिश्चा और करिय चात्र अपने लिए नए आयाम स्थापित करेंगे जिसे कि उन्हें कुछ नया सीखने को मिल सकता है कुछ नया करने के चक्कर में मन शुरू में तो संसे में रहेगा लेकिन धीरे धीरे इसमें आपको सफलता मिलेगी जिसे कि आपका मनोवल भी बढ़ेगा जो लोग गवर करने को लेने से पहले भगवान हनमान का नाम अवश्य जाप करें अगर आपके लव लाइफ की बात करें अगर आपके बिवा का ज्यादा समय नहीं हुआ तो आपको अपने पार्टनर से कोई सुब समाचर मिल सकता है जिसे कि घर में खुशी आएंगी किसी भी बात को बाह पल भी लेकर आएगा बिवा की प्रतिक्षा कर रहे लोग अपने लिए उदासी का रवया भी अपना सकते हैं अगर अक्टूबर महीने में आपके हेल्थ की बात की जाए तो मानसिक रूप से आप पहले की तुल्ला में जादा मजबूत महसूस करेंगे तता मन में नए दम स्वस्त रहेंगे किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं होगी कुल मिलाकर ये महीना आपके स्वास्त के दृष्टी से उत्तम ही रहने की संभावना है कुछ छोटी मोटी समस्याओं को छोड़ दिया जाए तो पूरे महीने आप पहले से जादा उर्जावान महसूस करेंग अगर आपके लगी आंक की बात करें तो वो शुब आंक आपका नो रहेगा इसलिए नो आंक को आपको प्रात्मेकता देनी चाहिए मीन दाशी वालों के लिए सुब कलर स्लेटी रहेगा इस महीने स्लेटी रंग के कपड़ों का प्रयोग जादा कीजिए वीडियो के